janmashtami 2019, 23 या 24 अगस्त को, साथ ही जानें जन्माष्टमी का महत्व, पूजा विधि और शुभ मुहूर्त। दोस्तों स्वागत है आपका Namaste india news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात करें दोस्तों जन्माष्टमी के विषय में कि आखिर कब है जन्माष्टमी। लोगों में बहुत असमंजस बना हुआ है कि आखिर 23 अगस्त को है या 24 अगस्त को। चलिए जानते हैं इसे विस्तार से। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, वो बेल आइकन अवश्य दबाएं जिससे अपडेट रहें आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। चलते हैं फटाफट अपडेट की ओर, जान लेते हैं कब है जन्माष्टमी, 23 या 24 अगस्त को, साथ ही उसका महत्व। दोस्तों हिंदू मान्यताओं के अनुसार सृष्टि के पालनहार श्री हरि विष्णु के आठवें अवतार श्री कृष्ण के जन्मोत्सव को जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है। इस साल जन्माष्टमी की तिथि को लेकर लोगों में काफ़ी असमंजस है। लोगों को समझ नहीं आ पा रहा है कि जन्माष्टमी 23 अगस्त को मनाई जा रही है या फिर 24 अगस्त को। हिंदू मान्यताओं के अनुसार सृष्टि के पालनहार श्री हरि विष्णु के आठवें अवतार श्री कृष्ण के जन्मोत्सव को जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है। इस साल जन्माष्टमी की तिथि को लेकर लोगों में काफ़ी असमंजस है और यह नहीं समझ आ रहा है लोगों को 23 को है या 24 को है। तो भगवान श्री कृष्ण का जन्म भाद्रपद यानी भादो माह की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। अगर अष्टमी तिथि के हिसाब से देखें तो 23 अगस्त को जन्माष्टमी होनी चाहिए, लेकिन अगर रोहिणी नक्षत्र के माने तो फिर 24 अगस्त को कृष्ण जन्माष्टमी मनाई जाएगी। इस दिन श्री कृष्ण की पूजा करने से संतान प्राप्ति, आयु वृद्धि और सब कुछ प्राप्त होता है। व्यक्ति अपनी सभी मनोकामनाएं पूरी कर सकता है भगवान श्री कृष्ण की पूजन करके। अब चलते हैं जन्माष्टमी की तिथि और शुभ मुहूर्त की ओर। दोस्तों जन्माष्टमी की तिथि 23 अगस्त और 24 अगस्त दो, दो, दोनों ही दिन आएगी। कैसे आएगी चलो जान लेते हैं। अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी 23 अगस्त 2019 को सुबह आठ बजकर नौ मिनट से, यानी कि 23 तारीख से जो है अष्टमी तिथि प्रारंभ हो रही है, जो 24 अगस्त को सुबह आठ बजकर रहेगी, यानी कि तेईस आठ से चौबीस आठ तक रहेगी। तो दोस्तों तिथि तो जो है दोनों दिन हो गई। अब यदि हम बात करें नक्षत्र की तो रोहिणी नक्षत्र रहेगा 24 अगस्त 2019 की सुबह तीन बजकर अड़तालीस मिनट से और रोहिणी नक्षत्र समाप्त होगा 25 अगस्त 2019 को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट तक। तो शास्त्रोक्त विधि से यदि माने तो इस बार जो है 24 अगस्त को जन्माष्टमी मनाई जा रही है, क्योंकि तिथि भी 8 बजे तक है, परंतु 8 बजे बाद नौवीं तिथि लग रही है, फिर भी नक्षत्र जो है रोहिणी रहेगा, परंतु तिथि जो है अष्टमी रहेगी उस दिन। इसीलिए उस दिन 24 अगस्त को जो है जन्माष्टमी अधिकतर क्षेत्रों में मनाई जा रही है। यदि आपके क्षेत्र में 23 अगस्त को भी मनाई जा रही है तो आप उस दिन भी मना सकते हैं, क्योंकि तिथि उस दिन से प्रारंभ हो गई है, परंतु नक्षत्र के हिसाब से जो है 24 तारीख को मनाई जाएगी। अब जान लेते हैं अष्टमी का महत्व और अर्थ क्या है। भगवान कृष्ण का जन्म भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को हुआ था, जिसकी वजह से इस दिन को कृष्ण जन्माष्टमी भी कहते हैं। भगवान कृष्ण का रोहिणी नक्षत्र में हुआ था जन्म, इसलिए जन्माष्टमी के निर्धारण में रोहिणी नक्षत्र का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। इस दिन श्री कृष्ण की पूजा करने से संतान प्राप्ति, आयु तथा समृद्धि की प्राप्ति होती है।
श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व मानकर हर मनोकामना पूरी की जा सकती है। जिन लोगों का चंद्रमा कमजोर है वो आज विशेष पूजा से लाभ पा सकते हैं। इस बार जन्माष्टमी 24 अगस्त को मनाई जाएगी। कैसे करें जन्माष्टमी के लिए श्री कृष्ण की मूर्ति का चुनाव? दोस्तों, सामान्यतः जन्माष्टमी पर बालकृष्ण की स्थापना की जाती है और आप सभी आवश्यकता और मनोकामना के आधार पर जिस स्वरूप को चाहें स्थापित कर सकते हैं। यानी कि आप राधा कृष्ण की पूजन भी करते हैं तो वह भी मान्य होगी, परंतु साथ में एक लड्डू गोपाल नहीं बाल गोपाल की मूर्ति अवश्य रखें। प्रेम और दाम्पत्य जीवन के लिए राधा कृष्ण की, संतान के लिए बाल कृष्ण की और सभी मनोकामनाओं के लिए बंशी वाले कृष्ण की स्थापना करें। इस दिन शंख और शालिग्राम की स्थापना भी की जाती है, उनका पूजन किया जाता है। इनके श्रृंगार की क्या व्यवस्थाएं करें? दोस्तों, श्री कृष्ण के श्रृंगार में फूलों का विशेष महत्व है, अतः अलग अलग तरीके के फूलों की व्यवस्था करें। वैजयंती के फूल मिल जाए तो सबसे ज़्यादा उत्तम है, क्योंकि भगवान को वह बहुत अधिक प्रिय है। पीले रंग के वस्त्र, गोपी चंदन और चंदन की सुगंध की व्यवस्था भी करें। इन तमाम चीज़ों को भगवान का श्रृंगार होगा और कृष्ण जन्म के बाद उनको झूले में बैठाकर झूला झुलाएं, अतः सुंदर से झूले की व्यवस्था भी करें। इसके बाद भोग के लिए क्या व्यवस्था करें? तो दोस्तों, पंचामृत जरूर बनाएं, उसे तुलसी दल अवश्य डालें, मेवा, माखन और मिश्री की व्यवस्था भी करें। कहीं कहीं धनिया की पंजरी भी अर्पित की जाती है। पूर्व स्वातिक भोजन, जिससे कि तमाम तरह के व्यंजन और इस तरह की जो है व्यवस्थाएं आप कर सकते हैं और पूर्व स्वातिक भोजन के रूप में कृष्ण को जो है भोजन अर्पित कर सकते हैं। जन्माष्टमी के दिन शुरुआत कैसे करें? प्रातःकाल स्नान करके व्रत या पूजा का संकल्प लें। दिन भर जलाहार या फलहार भी ग्रहण कर सकते हैं और सात्विक भोजन करें, सात्विक रहें। दिन भर भगवान के स्थान की सज्जा करें और मुख्य द्वार पर वंदनवार अर्थात जो पान के पत्ते की जो बेल बनती है, माला बनती है, उसे बनाएं और जरूर लगाएं। मध्यरात्रि का भोग और जन्मोत्सव के लिए व्यवस्था करें। आप व्रत रखें या न रखें, घर में सात्विक आहार ही प्रयोग करें। तो दोस्तों, यह थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जन्माष्टमी के विषय में। इस वीडियो को अधिक शेयर अवश्य करें ताकि सब लोग जान सके इस बड़े अपडेट को और अपडेट रह सके। इस वीडियो में इतना ही, फिर हम आपके लिए उपस्थित होंगे अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india.